Hello students, welcome to my channel. Students, यहाँ पर बहुत ही खुशखबरी की बात है ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जो कोविड 19 के कारण यहाँ पर दो तीन साल वैकेंसीज नहीं आई और वह हो गए हैं ओवर एज, तो उनके लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है। यहाँ पर मध्य प्रदेश शासन द्वारा यहाँ पर बहुत ही अच्छा करा गया है, यहाँ पर age relaxation दे दी गई है। कैसी? यहाँ पर आप देखेंगे अगर इस लेटर को, तो यहाँ पर आप देखें कोविड 19 के कारण विगत तीन वर्षों से भर्ती परीक्षाएं नियमित आयोजित नहीं की जा सकी। नियमित का बिल्कुल से ही आयोजित नहीं हुई है। अतः अभ्यर्थियों के हितों को ध्यान में रखते हुए राज्य शासन दिसंबर 2023 तक अभ्यर्थियों की अधिकतम आयु सीमा में तीन वर्षों की छूट भरे जाने वाले पदों के संबंध में जारी प्रथम विज्ञापन में प्रदान करता है। मतलब आप याद रखिएगा, दिसंबर 2023 तक कोई भी वैकेंसी आएगी तो आपको उसमें तीन वर्ष का रिलैक्सेशन रहेगा। अब ये रिलैक्सेशन आप सोचेंगे कि सभी स्टूडेंट्स के लिए जो अभी तेईस साल का है या जो अभी तीस साल का है, क्या उसको भी रहेगा फायदा? ऐसा नहीं है। दिसंबर 2023 तक जो भी वैकेंसीज आएंगी उनमें ये तीन साल का एडिशनल रहेगा। और वो क्यों का क्या कारण है इसके पीछे? तो इसके पीछे कारण ये है कि जो भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं या जो भी ऐसे व्यक्ति हैं, जो भी ऐसे प्रतियोगी प्रतिस्पर्धी स्टूडेंट्स हैं जो अभी तैयारी कर रहे थे और वो इन वैकेंसीज के ना आने के कारण, कोविड नाइनटीन होने के कारण उनकी ओवर एज हो गई है और वह ओवर एज के कारण अब किसी भी वैकेंसी का फॉर्म नहीं भर पाएंगे, उनके लिए ये फायदा रहेगा और तीन साल का यहाँ पर उनको age relaxation रहेगा ताकि 2022 के लास्ट में या 2023 या 2024 तक वो अपनी वैकेंसीज जो रहे उनके लिए एलिजिबल हो सके। ये age relaxation जो है वो उन्हीं को मिलने वाला है। बाकी सभी स्टूडेंट्स के लिए फिलहाल में तो इस लेटर से ऐसा कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि सभी स्टूडेंट्स को, सिर्फ उन्हीं को फायदा मिलेगा जो age relaxation में मतलब ओवर एज हो चुके हैं उनके लिए। तो स्टूडेंट्स, यदि हमारी ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।